नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Anurag. Welcome back to Lal classes. हमारी जो सीरीज चल रही है जिसका नाम है how to learn different words through root words, तो उसमें हमारा जो आज वर्ड आने वाला है रूट, वो है एंथ्रोपोस। ठीक है, उससे इसको स्टार्ट करने से पहले थोड़ा हम रिवीजन कर लेते हैं जो हमने अभी अपनी रिसेंट की क्लास में इसमें कंप्लीट किया। तो पहला वर्ड हमने देखा था मिशन, और मिशन से आपने मिशन गेनी, मिसो, मिसोजिनिस्टिक, ये सब वर्ड बने थे, मिसोगेमी, है ना। तो मिशन का मतलब होता है टू हेट, ठीक है, घृणा करना। एंथ्रोपोज जो कि हमारा आज का रूट वर्ड है, इसका मतलब होता है मैनकाइंड, ह्यूमन भी बोल सकते हैं आप, ठीक है। और गाइन, गाइन मतलब होता है वुमेन, इससे आपका बनता है गायनेकोलॉजिस्ट, है ना, जो वुमेन की एग्जामिन करती हैं, वुमेन को एग्जामिन करती हैं, डॉक्टर होती हैं, उनको हम कहते हैं, जो स्टडी करती हैं उनको कहते हैं कि गायनेकोलॉजिस्ट, है ना। गेमस, गेमस मतलब होता है मैरिज, इससे कौन सा सब्जेक्ट जो वर्ड बनता है उसका नाम होता है मिसोगेमी, वो इंसान जो शादी से डरता है, ठीक है, जो शादी से डरे, जो शादी जिसको नहीं पसंद है, जो हेट करता है उससे डरे ना, जो हेट करता है उससे घृणा करता है, उसे हम कहते हैं मिसोगेमी। चलिए आज जो हमारा वर्ड होने वाला है वो है हमारा एंथ्रोपोज, और एंथ्रोपोज एक हमारा ग्रीक वर्ड है जो कि जिसका मतलब ग्रीक में ह्यूमन होता है, ठीक है, ह्यूमन मतलब इंसान। अब इससे हमारे दो वर्ड बनते हैं, एक वर्ड बना एंथ्रोपोलॉजी और दूसरा बना फिलेंथ्रोप, फिलेंथ्रोपिस्ट। अब पहले हम समझते हैं एंथ्रोपोलॉजी मतलब क्या होता है। एंथ्रोपोज अगर हम यहाँ तक देखें तो मतलब तो पूरा साफ है ह्यूमन, और लॉजी, आज हम समझेंगे लॉजी का मतलब क्या होता है। लॉजी मतलब होता है स्टडी, तो जो ह्यूमन की स्टडी करे उसको हम कहते हैं anthropology. The study of the development of the human race, जो ह्यूमन रेस में डेवलपमेंट होती जाती है, ठीक है, कैसे हम क्या थे पहले, फिर धीरे धीरे बनते बनते बंदर से क्या बनते बनते इंसान बन गए, उसकी जो स्टडी करता है उस इंसान को हम कहते हैं एंथ्रोपोलॉजी, ठीक है। एक वर्ड आता है फिलेंथ्रोपिस्ट, इससे ही। अब एंथ्रोप से हमारा बना ह्यूमन, फिल मतलब होता है लव, ग्रीक वर्ड होता है फिल, और ग्रीक वर्ड इसका मतलब होता है लव, तो जो लोगों से प्यार करे उसे हम कहते हैं फिलेंथ्रोपिस्ट, ठीक है। दोज हु लव ह्यूमन उसको हम कहते हैं फिलेंथ्रोपिस्ट। अब फिलेंथ्रोपिस्ट से क्या uh, मतलब क्या बन रहा है, हु लव्स मैनकाइंड, जो इंसानियत से प्यार करे, एंड शोज सच लव, और इतना प्यार दिखाए by making substantial financial contribution, जिस uh, इतना प्यार दिखाए, प्यार दिखाए किसके द्वारा, फाइनेंशियल कंट्रीब्यूशन, मतलब कि कोई की मदद करके फाइनेंशियली, जैसे कि चैरिटेबल, चैरिटी में पैसा दे दिया, ठीक है, जैसे कि बहुत सारे आपने सेलिब्रिटी सुने होंगे, सुने होंगे वो फिलेंथ्रोपिस्ट होते हैं, बहुत ज़्यादा काम करते हैं। आपने टाटा का नाम, टाटा कंपनी के जो रतन टाटा है उनकी बात, उनका सुना होगा, अंबानी हो गए, ये सब फिलेंथ्रोपिस्ट हैं जो लोगों की मदद बहुत करते हैं, ठीक है। और सोनू सूद हो गया हमारा, ये सब फिलेंथ्रोपिस्ट हैं जो कि लोगों की मदद करते हैं, जो लोगों के लिए, लोगों के लिए काम करते हैं फाइनेंशियली, जो चैरिटी में पैसा देते हैं जिससे कि उनकी जो लाइवलीहुड है वो एक लेवल में रहे और एक बैलेंस में रहे, ठीक है। अब हमने सेंटेंस समझते हैं इससे रिलेटेड। पहला सेंटेंस आया इन नाइनटीन ज़ीरो सेवन, ठीक है, नाइनटीन वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड सेवन में ही वॉज इलेक्टेड, उनको इलेक्ट किया गया। क्या इलेक्ट किया, किया गया एंथ्रोपोलॉजी का प्रोफेसर, जो मैनकाइंड की स्टडी करेगा वो भी टीचर्स होते हैं, तो प्रोफेसर किया गया कहाँ पर, लिवरपूल एक जगह है, वहाँ पर उनको एक एंथ्रोपोलॉजी का एज अ प्रोफेसर उनको क्या किया गया, इलेक्ट किया गया। सेकंड बना Chintu was a wealthy businessman and philanthropist. Chintu जो है एक, एक धनी व्यापारी भी है और फिलैंथ्रोपिस्ट भी है, जो कि चैरिटी में भी पैसा देता है, लोगों की मदद भी करता है जब प्रॉब्लम होती है तो लोगों की, हालांकि सिर्फ प्रॉब्लम में नहीं, मदद करता रहता है, सोसाइटी में काम कर, सोसाइटी के लिए काम करता है, ठीक है, सोसाइटी में चैरिटी देता है, ठीक है। तो आज हमने दो वर्ड समझे एंथ्रोपोस से, और एंथ्रोपोस हमारा आज का रूट वर्ड था, उससे हमने दो वर्ड समझे, एक एंथ्रोपोलॉजी और एक समझा फिलैंथ्रोपिस्ट। लॉजी मतलब होता है हमारा स्टडी और फिल मतलब होता है लव, तो जो लोगों से प्यार करे उसे हम कहते हैं फिलैंथ्रोपिस्ट। और एंथ्रोपोलॉजी जो स्टडी करे एंथ्रोपो, एंथ्रोपोस की, मतलब कि ह्यूमन की, कि ह्यूमन कैसे, ह्यूमन रेस की, अ, अ, करे कि डेवलपमेंट कैसे हुआ ह्यूमन में, तो उसकी जो स्टडी करता है उसको हम कहते हैं एंथ्रोपोलॉजिस्ट। और फिलैंथ्रोपिस्ट जो लोगों से प्यार करे, तो और लोगों से प्यार किस तरीके से करे, उनकी मदद करे, फाइनेंशियली मदद करे, ठीक है। तो अब कल मिलते हैं एक नए रूट वर्ड के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you so much.